नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। पिछले दिनों हम लोगों ने हिंदुस्तान की आज़ादी की पिचहत्तरवीं एनिवर्सरी मनाई। इस उपलक्ष्य में हमने इस कार्यक्रम के तहत एक स्पेशल सीरीज़, एक श्रृंखला में कई सारे अलग-अलग मुद्दों पे बात करते आए हैं। तो आज भी उसी श्रृंखला में एक और कार्यक्रम, एक और एपिसोड आप लोगों के सामने पेश है। पूरा का पूरा जो आज़ादी और ख़ासतौर से पार्टीशन, विभाजन का जो एपिसोड था, वो धर्म के आधार पर था कि मुसलमान एक अलग नेशन है, हिंदुस्तान के साथ नहीं रह सकते, इसलिए जाके बंटवारा हुआ। तो इसी के बारे में बातचीत होगी। मेरे मेहमान हैं योगेश स्नेही, जो अंबेडकर यूनिवर्सिटी दिल्ली में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। उनकी बहुत महत्वपूर्ण किताब इस, जो हम जिस पे चर्चा करेंगे, इसी से रिलेटेड इनकी किताब है specialising popular sufi shrines in Punjab. तो योगेश जी, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया।
जैसा कि मैं अपने छोटे से इंट्रोडक्शन में कह रहा था कि विभाजन धर्म के आधार पे हुआ। 20वीं शताब्दी में धर्म के आधार पर रिलीजियस आइडेंटिटी प्राइमरी बनने के पहले एक साझी विरासत थी, धर्म में भी साझी विरासत थी। सबसे पहले समझना पड़ेगा आपसे कि जब धर्म के नाम पे ये तेरा धर्म, ये मेरा धर्म, ये बंटवारा होने के पहले एक हमारा धर्म भी एक होता था, जो एक जिसको हम लोग बोलते हैं मिक्स्ड मिल्यू, जो भी नाम दे आप, एकेडमिक्स अलग तरीके से देखते हैं हम लोग उसको, पत्रकार लोग डिफरेंट तरीके से उसको पेश करते हैं, लेकिन एक कॉमन spiritual heritage हमको हिंदुस्तान के कई जगह में अलग-अलग फेजेस में देखने को मिलती है। आपका कार्यक्षेत्र एसेंशियली पंजाब रहा है, लेकिन आप बंगाल के भी बारे में थोड़ा बहुत आपको जो टेंजेंशियली जो रेफरेंसेस आ जाते हैं, खासतौर से पंजाब के कॉन्टेक्स्ट में आपके किताब में बहुत रेफरेंसेस देखने को मिलते हैं, तो इसके बारे में मैं समझना चाहता हूँ प्योरली कि हमारी जो ये मिक्स्ड हाइब्रिड रिलीजियोसिटी या spiritual heritage है, इसके बारे में समझना है आपसे।
अ, ये इंटरेस्टिंग है कि आपने बंगाल का भी रेफरेंस साथ में दिया। अ, वो इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जब हम पंजाब की बात करते हैं तो हम दिल्ली से परे और गैंजेटिक प्लेन से परे एक क्षेत्र की बात करते हैं, और बंगाल भी उसी तरह से दिल्ली से परे एक क्षेत्र है।
जी। जी।
तो पेरिफेरल जिसको हम स्पेसेस के रूप में उन दोनों प्लेसेस को आइडेंटिफाई करते हैं।
हाँ, बिल्कुल।
और शायद यही कारण है कि जब हम इन पेरिफेरीज को, इन दूर दराज के जो क्षेत्रों को देखते हैं, हमें कई चीज़ें यहाँ पे डिस्टिंक्टिव दिखती हैं जो कि गंजेटिक प्लेन, जो कि हमारी गंगा जमुना के जो कोर एरियाज हैं उनसे डिफरेंट हैं।
हम्म।
इसके कई कारण हैं। ख़ास तौर पे जब हम पंजाब की बात करें तो इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन इस तरह की थी कि ये बड़ी पोरस स्पेस इन इन आ, मतलब एज ज्योग्राफिकल एंटिटी के रूप में बहुत पोरस स्पेस थी।
हम्म।
बट पोरस स्पेस होने के साथ साथ यहाँ पर जो माइग्रेशन के पैटर्न्स हैं, अगर आप पिछले एक हज़ार साल के अंदर देख लें, उसमें काफ़ी शिफ्ट एंड चेंज है जो कि कॉन्टिन्यूस है, जो कि आज भी हमें चलता हुआ दिखता है किसी न किसी फॉर्म में।
हम्म। जी। हम्म।
तो इस चेंज और फ्लूइड स्पेस के बीच में जो रिलीजियस आइडेंटिटीज इमर्ज करती हैं, जब मैं एक हज़ार साल की बात कर रहा हूँ तो इन एक हज़ार सालों में इस एरिया के अंदर बुद्धिज़्म से होता हुआ इस्लाम इस एरिया के अंदर एंटर करता है।
जी। और हम जो एरिया की बात कर रहे हैं वो हम अनडिवाइडेड पंजाब और हाँ जो जो पाकिस्तान में भी जो अभी पंजाब है उसकी भी बात कर रहे हैं।
इनफैक्ट अनडिवाइडेड पंजाब की बात करें, एब्सोल्युटली यस यस जी, और यहीं से इसी सरजमीन से सिखिज़्म का भी राइज होता है।
हाँ। जी जी।
तो अगर आप मेजरली इस प्लेस को समझने की कोशिश करें, यहाँ पर बहुत सारा ऐसा इंटरमिंगलिंग की पॉसिबिलिटी शुरू से रही है।
जी।
इट्स नॉट अ, मतलब अगर आप देखें कि डिवास्टेट डिवास्टेशन जो है, इनकमिंग जो इंट्रूडर्स हैं या आप कह लीजिए इनकमिंग पॉलिटीज़ हैं, उनसे भी डिस्ट्रक्शन डिवास्टेशन बहुत फ्रीक्वेंट है, तो उसकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी है। तो जैसे होता है ना क्लीन स्लेट्स, बहुत बार इस क्षेत्र ने उसकी पॉसिबिलिटीज़ को देखा over a period of time. तो उनकी पॉसिबिलिटीज़ की वजह से पहली बात तो यहाँ पर जिसको हम ब्रह्मनिज्म कह देते हैं या हम आ, सनातन मॉडर्न सनातन धर्म कह देते हैं, वो उसकी डीप रूट्स यहाँ पर नहीं थी।
सनातनी जो होता है। जी।
इनफैक्ट डीप रूट्स तो यहाँ पर आपको किसी भी मेजर रिलीजन की नहीं दिखती हैं। ये इस्लाम की भी नहीं, एब्सोल्युटली
इस्लाम की भी नहीं मिलती क्योंकि इस्लाम बाहर से आती है। सिखिज़्म पंद्रहवीं शताब्दी में इसका बर्थ होता है और
यस। तो डीप रूट्स का कहना मतलब जो आप कम से कम जो मिडीवियल पीरियड से पहले के जो मेजर रिलीजियस ट्रेडिशंस हैं वो यहाँ पर श्रमणिक इन्फ्लुएंसेस की वजह से उनका इन्फ्लुएंस जो था काफ़ी कम था। तो आपको जो मॉडर्न सनातनिज्म है उसका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस नहीं दिखता है। इन्हीं और दूसरा इसका कारण जो मैं माइग्रेशन बोल रहा हूँ, तो जिनको आज हम जाट कहते हैं, जिनको हम प्रीडोमिनेंट कम्युनिटीज़ पंजाब की कहते हैं, एग्रीकल्चर कम्युनिटीज़ कहते हैं, जिसमें हरियाणा, पंजाब, वेस्टर्न यूपी, पाकिस्तान, पंजाब, ये पूरे एरियाज हैं, ये एक हज़ार साल पहले यहाँ रहते ही नहीं थे।
हम्म। हम्म हम्म जी। जी।
सो I am just saying कि जो माइग्रेशन के पैटर्न्स हैं, जिस तरह से एरिया ट्रांसफॉर्म होता है इन पूरे हज़ार सालों के अंदर, उसकी वजह से पोरोसिटी की पॉसिबिलिटी हमेशा रहती है।
पोरोसिटी बहुत होती है। तो अगर हम समझने की कोशिश करें तो 20वीं शताब्दी में हिंदुस्तान में एक ऐसा माहौल बनता है कि दो अलग अलग दो या तीन धर्म कह लो पंजाब के कॉन्टेक्स्ट में तो तीन धर्म हो गए कि हिंदू और सिख एक तरफ और मुसलमान दूसरे तरफ, ये साथ नहीं रह सकते। हिंदू और सिख इकट्ठे रहेंगे और मुसलमान को अलग होना पड़ेगा। तो इसके पहले कि ये मेंटालिटी उभरने के पहले अगर हम नाइनटीन सेंचुरी की बात करें, नाइनटीन सेंचुरी वो पीरियड है जब सिखिज़्म काफ़ी हद तक मतलब बहुत स्टेबलाइज कर चुका है वो होता है और तो नाइनटीन सेंचुरी में हमको किस तरह का रिलीजियस कैरेक्टर समाज में यहाँ देखने को मिलता है?
जी।
इस्लाम है, सिखिज़्म है और हिंदू भी है, तो उसमें किस तरह की इंटरमिंगलिंग देखने को मिलती है? और सबसे बड़ी बात जो है, जो आपकी किताब का जो सेंट्रल फोकस है वो सूफी ट्रेडिशन।
जी।
सूफी ट्रेडिशन एक तरह से सबका था और मतलब कोई ओन नहीं करता था, लेकिन सबका था एक तरह से।
जी। देखिए, सूफ़ी ट्रेडिशन की एक खासियत ये है कि आ, आ, इसमें जब पंजाब के हम कॉन्टेक्स्ट में अगर देखते हैं तो इसका उदय ऐसे वक्त हो रहा है जब आपको दुनिया भर में खलबली मचती हुई दिख रही है मंगोलों की वजह से।
जी। जी।
तो उस खलबली के दाए
ये किस पीरियड की बात है, किस सेंचुरीज की बात कर रहे हैं हम लोग?
हम बेसिकली सल्तनत काल की बात कर रहे हैं और आप जानते हैं पंजाब के अंदर जो सल्तनत है वो उस वो अफ़गानिस्तान के इन्फ्लुएंस से वो काफ़ी पहले आ चुकी होती है, दिल्ली सल्तनत के इमर्जेंस से पहले।
जी। जी।
तो हम ये अगर ट्वेल्थ सेंचुरी हाँ बारहवीं तेरहवीं शताब्दी की बात कर रहा हूँ मैं, तेरहवीं शताब्दी में तो दिल्ली में ही सल्तनत एस्टैब्लिश हो चुका है।
तो बार बारहवीं तेरहवीं की बात करें। हाँ जी, सही बात है।
तो उस वक्त में जब सूफीज़म भारत के अंदर आ रहा है तो आ, वो एक काफ़ी रिट्रीट के रूप में भी आ रहा है।
जी।
एक तो है ना कि हम स्कॉलर्स कहते हैं कि इस्लाम भारत में मुस्लिम स्टेट के एस्टेब्लिशमेंट से आता है, पर मैं वो बात नहीं कह रहा हूँ।
जी।
मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारा जो शिफ्ट है, माइग्रेशन है, वो मंगोल की खलबली से भी यहाँ पर होता हुआ आ रहा है। तो अर्लीस्ट सूफी जो हैं भारत के अंदर पंजाब में आके ही सेटल हो रहे होते हैं।
हम्म। जी।
तो इन सेटलमेंट से लोकल पॉपुलेशन होने लगती है और उसकी फॉलोइंग भी बड़ी अजीब ढंग से हो रही है।
और उनकी फॉलोइंग वहाँ की लोकल पॉपुलेशन में हो जाती है।
उसी वक्त आप देखेंगे कि पंजाब में जो जाट हैं आके बस रहे हैं, वो सिंध से मुल्तान से आते हुए पंजाब के अंदर आके बस रहे हैं।
जी। जी।
तो एक बड़े आप कहेंगे कि एक इंटरमिंगलिंग जो पॉसिबिलिटी की थी, और ये यही जाट अगर हम लिटरेचर देखें इस पीरियड से पहले का, तो इन्हें श्रमणिक बुद्धिस्ट की कैटेगरी के अंदर डाला जाता है।
हम्म। जी। जी।
तो ये एक पैटर्न जो पेट्रनेज के इस वक्त में इमर्ज कर रहे हैं, क्योंकि सूफ़ी खान का बड़ी जल्दी से सूफ़ी संत के मरने के बाद स्टेट्स द्वारा उनकी तरफ ग्रांट्स दी जाने लगती हैं, उनके पास ज़मीनें बहुत होती हैं, इन ज़मीनों पर खेती करने के लिए बहुत सारे जाट समुदाय जो हैं इन्वॉल्व होने लगते हैं, तो और वो उनके पेट्रन्स के रूप में इमर्ज करने लगते हैं।
जी जी जी।
तो ये शिफ्ट है जाट समुदाय जो प्रिडोमिनेंटली पेस्टोरल है, अब वो सूफ़ी मत और सूफ़ी परंपराओं के बीच में मिलने जुलने लगता है।
हम्म।
और इसका सबसे बड़ा उदाहरण बाबा फरीद की जो दरगाह है उसके एग्जाम्पल के रूप में दिखती है, जहाँ पर ऐसे कई कबीलों के हमारे पास एग्जाम्पल्स मिलते हैं जो बड़ी तादाद में बाबा फरीद के दौरान ही इस्लाम कबूल करते हैं और उन परंपराओं में जुड़ने लगते हैं।
जी।
पर ये कोई इतना ऐसा नहीं है कि जी।
तो बेसिकली हमको दिखता है कि एक तरफ तो ऑफिशियल जिसको हम लोग बोलते हैं इंस्टीट्यूशनल फॉर्म में इस्लाम पनप रहा है, सिखिज्म है, गुरुद्वारे टेम्पोरल सीट्स बन गई हैं, हिंदू समाज के भी उस तरह से एक बहुत एक इंस्टीट्यूशन के तौर पे फ्लरिश कर रहा है और साथ ही इन सब में से एलिमेंट्स लाते हुए सब तीनों कम्युनिटीज़ के फॉलोअर्स में सूफी इंस्टीट्यूशन, sufi shrines, क्या यही इनके फॉलोअर्स थे?
जी।
मतलब सूफी दरगाह जाने वाले तो हमको याद है, मतलब आज के कॉन्टेक्स्ट में कंटेम्प्रेरी में बेशक हिंदुस्तान में कम हो गया हो, लेकिन हमारे बचपन में तो याद है कि लगभग एक तरह से कॉमन स्पिरिचुअल फॉलोइंग होती थी।
यस, ये जी। हम्म। जी। नहीं, ये बिल्कुल सही बात है कि खानकाहों में जाने वाले उस वक्त भी लोग, मैं जब बात कर रहा हूँ initial stages of establishment of the shrines, उस वक्त पे भी इसमें फॉलोइंग हमेशा इससे मिक्स्ड रही थी।
ji. जी।
तो मिक्स्ड होने का मतलब एक तो होता है ना कि आप जिसको हम एक सेकुलर फ्रेमवर्क में देखते हैं कि इंटरमिंगलिंग एक डिज़ायर के रूप में कि आप दूसरे धर्म के क्षेत्र में जाते हैं क्योंकि आपको लगता है कि वहाँ से रिलीफ, वहाँ से कुछ बरकत जो है आप प्राप्त कर सकते हैं।
हम्म। जी।
एक तो ज़रिया है उसको समझने का ये है कि सेंट की दरगाहों पर, संतों की दरगाहों पर बरकत मानी जाती है कि धागा बाँध देते हैं, ऐसी मान्यताएँ होती हैं, उनसे उनकी विश जो है फुलफिल हो जाती है।
हम्म। धागा बाँध देते हैं जाके। हाँ। ये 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 एक यूनिकली दरगाह का कल्चर है, मतलब कोई मस्जिद में जाके धागा नहीं बांधता है और बहुत ही कम मंदिर हैं जहाँ पे लोग जाके इस तरह से मन्नत मांगते हैं, बे, बेसिकली मन्नत जिसको हम लोग बोलते हैं।
यस यस, बिल्कुल सही बात है। जी। हम्म। जी। बिल्कुल। तो ये परंपराएँ जो थी ये सभी धर्म के लोग इन परंपराओं को मानते हुए आते थे। ये एक आपको general pattern in South Asia में दिखता है कि दरगाहों, क्योंकि और इसका कारण ये है कि दरगाह के अंदर जो सूफ़ी संत जो दफनाए गए हैं और ये परंपरा सूफ़ी या इस्लाम धर्म के अंदर है कि देखिए उर्स बेसिकली जो सेरेमनी फेस्टिवल उनके डेथ एनिवर्सरी पे सेलिब्रेट किया जाता है ना, वो फेस्टिवल इसलिए इम्पोर्टेंट है कि माना जाता है कि वो संत जो है अब खुदा के पास हो गए हैं, तो संत का शरीर एब्सोल्युटली हाँ, तो संत का शरीर जो है, उनका जो कब्र है, इट बिकम्स अ डायरेक्ट जो कहेंगे कि एक्सेस टू गॉड।
जी। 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 उनके हाँ, डेथ एनिवर्सरी पे, हाँ हाँ। जी। तो उनके पास कुछ है देने के लिए आपको, ठीक है, स्टेपिंग स्टोन कहा जा सकता है।
तो इस वजह से उस प्लेस को यस स्टेपिंग स्टोन, इसलिए वहाँ की बरकत जो है हमेशा से।
तो इसीलिए ऑफिशियल इस्लाम में दरगाहों को आ, मतलब ठीक से अप्रिशिएट नहीं किया जाता और ख़ास तौर से इन दिनों तो ज़्यादा ही देखने को मिल रहा है कि जो कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं इस्लाम में वो दरगाहों को बिल्कुल आ, मतलब आ, गैर इस्लामी मानते हैं।
जी। जी जी। मज़ेदार बात यह है आपके इस सवाल में कि ये कॉन्टेक्स्ट जो है, ये जो आपने अभी बोला कि सूफ़ी इस्लाम को किस तरह से अलग तरह से देखा जाता था।
जी। जी।
ये सिर्फ़ आज की बात नहीं है।
हाँ।
आप हीर वारिस जो लिखी जा रही थी पंजाब के अंदर अठारहवीं शताब्दी में, उससे पहले जब सत्रहवीं, सोलहवीं शताब्दी में इसके रेंडिशंस आने शुरू हो गए थे, दामोदर शायद सत्रहवीं शताब्दी में इसकी पहली रेंडिशन जो लिख रहे थे दामोदर गुलाटी, तो जब उन जाट, दो जाट क्लैंस के क्लैश को वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वहाँ पर भी आपको जो सेंट्रल पीस मिलता है वो ऑर्थोडॉक्स इस्लाम का क्रिटिक है।
हम्म। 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 ओके।
और उसमें जो रांझा है या हीर है, कैरेक्टर्स हैं उसके अंदर, वो सूफ़ी इस्लाम और नाथपंथ इसकी तरफ आपको देखते हैं रुझान दिखाते हुए दिखते हैं।
हम्म।
और उसमें हीर एक बहुत स्ट्रॉन्ग क्रिटिक जो है मौलवियों का या आप जो स्टैंडर्ड हम ऑर्थोडॉक्स इस्लाम कहते हैं उसका देते हैं।
हम्म।
तो ये परंपरा पंजाब में रही है कि सूफ़ी इस्लाम किस तरह से इवॉल्व होता है। और और आप देखेंगे कि Sufi poets, Sufi writers, traditions until the nineteen century
हम्म।
जो ऑर्थोडॉक्स इस्लाम है उसको क्रिटिक करते रहे हैं, करते रहे हैं। तो उसकी बड़ी लंबी परंपरा आपको दिखती है।
जी जी। तो ये जॉइंट फॉलोइंग हमको देखने को मिलती पूरे पंजाब में तो देखने को ही मिलती है।
जी।
आपके किताब में रेफरेंसेस हैं कि सूफ़ी जो जो दरगाहों की बात करें, जिन ट्रेडिशंस की बात करें, कि उनको रेफरेंसेस आपको बनारस में मिलती है, आपको बंगाल में मिलती है, राजस्थान में मिलती है।
जी।
आपसे चर्चा मैं कर रहा था तो मेरे को आज से करीब 25 साल पहले कच्छ में भी देखने को मिला। तो एक चीज़ जो बार बार जो निकल के आता है और आपकी किताब में भी इसका काफ़ी जिक्र है, वो है जो पंज पीर का जो ट्रेडिशन है। पंज पीर सूफियों में भी है, अलग अलग फॉर्म में मैनिफेस्ट होता है, अलग अलग धर्मों में मैनिफेस्ट होता है। इसके बारे में जरा बताएँगे?
ये ये आ, पंजाब के कॉन्टेक्स्ट में इसको एक्सप्लेन करना कहीं इजी है, यूँ कहिए मैं, आ, क्योंकि जो पूरा शब्द ही है पंजाब, जो जिससे हम रीजन को आइडेंटिफाई करते हैं, वो पांच दुआबों से वो शब्द जो है डिराइव होता है।
जी बिल्कुल। जी जी। जी।
तो ये पांच दुआब एक बड़ी डिस्टिंक्टिव आइडेंटिटीज, रीजनल आइडेंटिटीज को देते हैं। पर उसके अलावा पांच का जो सिग्निफिकेंस है वो कई और दिशाओं से भी निकल के आता है।
जी।
आ, अगर आप उस पूरे रीजन की ज्योग्राफी को देखें तो पीर पंजाल हैं, जो रेंजेस हैं वो भी इसके पेरिफेरी के अंदर है।
जी। वो भी इसी से ही नाम उभर के आता है।
जी जी।
हाँ।
तो आपको पांच की सिग्निफिकेंस फिर अगर आप पंजाब से बाहर भी देखें तो आपको शिया पंचतन पाक में भी उस तरह की पांच की सिग्निफिकेंस दिखती है।
जी।
उससे और पीछे चले जाएं जो पांडव भी पांच हैं, तो आपको ये पांच जो है एज ए न्यूमेरिक सिग्निफिकेंस आपको काफ़ी प्रेवलेंट इस स्पेस के अंदर आपको दिखाई देता है।
जी। हम्म।
सूफियों के अंदर इस वजह से इसकी काफ़ी सिग्निफिकेंस जो है, पर्टिकुलरली जो शिया इनहेरिटेंस है उसके ज़रिए भी आती है और स्पेस के अंदर वो एक नया रूप लेने लगती है।
हम्म।
तो पांच पीर अगर आप यहाँ पर आइडेंटिफाई करेंगे पंजाब के अंदर, जो मेजर दरगाहों के अंदर आपको रिप्रेजेंट होते हैं, मैं मेजर दरगाहों की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ के जो मेजर ट्रेड रूट है सिंध से लेकर दिल्ली तक का, उस पे सिचुएटेड जो श्राइन है उनके साथ मेजरली आइडेंटिफाई होते हैं।
हम्म। हम्म। जी। ओके।
तो एक हम सबसे पहले बात करें तो सिंध के आ, आ, हम ख्वाजा खिज्र एक मिथिकल डेटी है जो पूरे मिडिल ईस्टर्न रीजन की तरफ़ तक भी उनका इन्फ्लुएंस है।
जी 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 जी।
इनको झूलेलाल भी बोलते हैं सिंध में, वरुण देवता के रूप में भी कभी कभी कई कम्युनिटीज उनको आइडेंटिफाई करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके अलावा जो लाल शहबाज कलंदर बहुत इंपॉर्टेंट सूफी रहे हैं, इम्पोर्टेंट मिस्टिक रहे हैं।
हम्म जी। बहुत जी। हम्म।
और देन आप उच के जो सूफी संत हैं जलालुद्दीन सुर्ख बुखारी, उनको तीसरे सूफी के रूप में गिनते हैं।
जी।
और बाबा फरीद एक इम्पोर्टेंट उसके सूफी के सूफी के रूप में आए।
जी। इम्पोर्टेंट हाँ।
तो इस तरह से आप देखेंगे कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग पैटर्न है आपको इस रूट पे दिखता है जो इन पांच पीरों के रूप में आइडेंटिफाई करता है।
जी।
इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये ट्रेड रूट के ऊपर है, पर ये कोई पांच स्टैंडर्ड नहीं है, कोई फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है। आपको ये स्टैंडर्ड जैसे जैसे आप पंजाब के डिफरेंट डिफरेंट इलाकों में जाएंगे, इन पांच का कॉम्बिनेशन बदल जाता है।
जी।
तो मैं आपको एक जैसे कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ, ये वो है जो हीर वारिस के अंदर हमको दिखता है कि पांच सूफियों का।
हम्म।
बट और लिटरेचर अगर आप देखेंगे वहाँ पांच का सिर्फ बच्चों कभी कभी उसमें हिंदू डेटीज भी जुड़ जाती हैं।
अच्छा।
जब आप पहाड़ी इलाकों की तरफ जाएं तो हनुमान भी जुड़ जाते हैं।
तो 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 एक तरह से मतलब बिल्कुल ही हम कहेंगे कि एक तरफ तो धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ और उसके आधार, लेकिन उसके बावजूद एक कॉमनैलिटीज हमको हमेशा देखने को मिलती है जिसको और शायद अध्ययन करने की ज़रूरत है।
जी। जी।
तो विभाजन के बाद विभाजन हुआ और एक तरह से मेरे ख्याल से आपकी किताब में भी ये समझ में आता है, खासतौर से आपने अबोहर के बारे में काफ़ी पॉइंटेड स्टडी की है। तो कुछ समय के लिए ये जो सूफी दरगाह थे एक तरह से अनअटेंडेड या without any you know tender होते हैं और फिर बाद में इनका रिवाइवल होता है।
yes. जी।
तो उसको कैसे आप देखते हैं कि कैसे होता है इनका रिवाइवल?
देखिए पंजाब में दो तरह की दरगाहें हैं।
जी।
एक जिनके अटेंडेंट्स जो थे मुस्लिम अटेंडेंट्स थे, एक ऐसे जिनके अटेंडेंट्स नॉन मुस्लिम्स थे।
जी।
तो जो नॉन मुस्लिम अटेंडेंट्स वाली दरगाहें थी वो ऑब्वियसली
वो तो वो तो ऑब्वियसली फ्लरिश करती रही।
यस वो फ्लरिश करती रही। इसके एग्जाम्पल्स हमें मोगा में मिलते हैं, साउथ पंजाब में मिलते हैं, बहुत जगहों पे जो जिनको पीरखाना कहते हैं वो कंटिन्यू करती हैं। पर जिनके मुस्लिम अटेंडेंट्स थे, जिनकी संख्या भी काफ़ी बड़ी थी, क्योंकि पंजाब ऐसा क्षेत्र जहाँ हर गांव हर शहर में आपको एक सूफी दरगाहें मिलेंगी, छोटी बड़ी जितनी आप हर मोहल्लों में भी आपको दरगाहें मिलती हैं, और सिर्फ मुस्लिम मोहल्लों में नहीं, हिंदू मोहल्लों में, सिख मोहल्लों में आपको ऐसी आम दरगाहें मिल जाएंगी।
जी बिल्कुल दरगाह मिले हाँ। जी। क्योंकि फॉलोइंग सिर्फ मुसलमानों में नहीं थी,
जी जी। तो इसलिए तादाद बहुत बड़ी थी। अच्छा, ये बड़ी मज़ेदार बात है, इससे पहले कि मैं आपका सवाल का जवाब दूं कि पार्टीशन के बाद सिर्फ धार्मिक, अगर हम धार्मिक स्थानों की बात करें तो सिर्फ धार्मिक स्थान में सिर्फ दरगाहें ही नहीं थी जो अबैंडन हुई थी, मस्जिदें भी थीं।
मस्जिदें भी थी बिल्कुल।
अगर हम पाकिस्तान पंजाब की बात करें, गुरुद्वारे थे, मंदिर भी थे।
वहाँ पे मतलब गुरुद्वारे मंदिर अबैंडन हुए थे। हाँ।
मंदिर, गुरुद्वारे, मस्जिद ऑल्टरनेटिव यूज़ के लिए दोनों जगहों पे इस्तेमाल हुए।
हम्म। जी।
पाकिस्तान में वो घर बन गए, मस्जिदें बन गई। इंडियन पंजाब में अंदर, मेरे अपने शहर के अंदर कई घर बन गई मस्जिदें, कईयों को मंदिर में कन्वर्ट कर दिया गया।
जी। कन्वर्ट कर दिया गया, जी।
हाँ और अमृतसर में ऐसे बहुत सारी मस्जिदें हैं जो गुरुद्वारे हैं आज।
जी।
पर दरगाहों के साथ ऐसा नहीं होता है।
क्योंकि शायद सांझी विरासत थी।
जी, दरगाहें जो हैं इंटरेस्टिंगली सिक्सटीज़ ऑनवर्ड्स आपको फिर से फलने फूलने दिखने लगती हैं।
हाँ।
एक ऐसा डेकेड पीरियड तो है जब आपको लगता है नहीं होता है।
फिफ्टीज़ का जिसमें नहीं होता है, लेकिन सिक्सटीज़ के बाद से फिर से वही पुराना कॉमन हेरिटेज उसको प्रमोट करने में, उसको संभालने में लग जाते हैं लोग।
जी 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 एब्सोल्युटली। पर कईयों, कई दरगाहों में ऑब्वियसली ये और भी लेट होता है प्रोसेस शुरू, और इसका एक इंटरेस्टिंग pattern है।
जी। वो तो region to region, district to district फ़र्क रहा होगा, लोकल फैक्टर्स रहे होंगे।
जी जी, और इसके इंटरेस्टिंग पैटर्न्स हैं। तो रिचुअल प्रैक्टिस शुरू होती है और रिचुअल प्रैक्टिस शुरू होने में विजिटेशन यानी कि लोगों का आना जाना शुरू होने लगता है, वहाँ मेले लगने लगते हैं, फिर से हम्म।
हम्म।
उर्स मेला लगने लगता है। उर्स मेले के लगने के साथ साथ जो कुछ ऐसी पुरानी रिवायतें थीं वो फिर से आने लगती हैं।
हम्म।
कुछ जगहों पे ये रिवायतें काफ़ी लेट आई, जैसे आज से दस साल पहले आई, जैसे कुश्ती दंगल।
जी।
ये खास जो उर्स के मेले को बहुत बड़े मेले होते थे उर्स के पंजाब के अंदर, उन मेलों के अंदर कारोबार होते थे, कई मेलों के ऊपर बहुत सारे पशुओं का व्यापार होते थे।
जी।
तो एक मतलब इट्स ए कॉमन प्लेटफॉर्म, मेला सिर्फ और सिर्फ सूफी को याद करने की जगह नहीं है, बट वो एक इंटरमिंगलिंग का भी स्पेस है,
जी। एक तरह से कल्चरल फेस्टिविटीज़ का भी माहौल होता था।
कल्चरल फेस्टिविटी का माहौल होता है।
कवाल कवाल लोग जाते थे।
कवाली जाते थे बहुत बड़ी तादाद में।
जी।
तो कवालियों के लिए तो अब ऐसा है कि अब आ, उसका इतना तेज़ी से रिवाइवल हुआ है, ख़ास तौर पे मिलिटेंसी पीरियड के दौरान बाद पंजाब के अंदर, कि वो एक बहुत फैसिनेटिंग डायमेंशन है।
जी। हम्म।
क्योंकि 1990s से पहले आपको जो पीरियड है लेट सेवेंटीज़, एट्टीज़ और अर्ली नाइन्टीज़ का, इस पीरियड के दौरान कई ऐसे ट्रेडिशंस थे जिनके ऊपर हमले किए गए, ये ट्रेडिशंस को ख़त्म करने के लिए आह्वान किए गए कि ये गैर सिख ट्रेडिशंस हैं, इनको प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए।
जी। जी।
आ, सिखों को ये अपील की गई कि आप यहाँ नहीं जाएंगे, हिंदुओं को ये अपील की गई कि आप यहाँ नहीं जाएंगे। तो मिलिटेंसी का पीरियड एक थोड़ा डिफिकल्ट पीरियड के रूप में आता है, बट नाइन्टीज़ के लेट पीरियड में 1995 के बाद अगर आप देखें, सडन स्पर्ट आपको सूफी दरगाहों का फिर से होना दिखना शुरू होता है।
जी।
और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर, हमारे इस सेंचुरी के अंदर नई, यस जी, नई श्राइन्स जो हैं वो इमर्ज करनी शुरू हो जाती हैं।
इक्कीसवीं शताब्दी की बात, इस वाले शताब्दी की बात करें, हाँ। तो ये कौन बना रहे हैं?
ये यहीं के पंजाब के ही लोग बना रहे हैं।
या कि पंजाब के ही लोग बना रहे हैं और वही मिली जुली आ, आ, सोच रखने वाले लोग हैं।
एब्सोल्युटली। तो वही श्राइन्स आपको अब ये नहीं कह सकते कि सिर्फ जो है खास समुदाय बना रहे हैं, चाहे हिंदू सिखों के, हर तरह के समुदाय जो हैं आकर मिलकर ये ऐसी नई संस्थाएं, नए श्राइन्स जो है बना रहे हैं।
जी। तो ये हमको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिलती है कि पंजाब में आ, कहने को हिंदू, कहने को मुसलमान, लेकिन साथ मिलके अपना एक अलग किस्म का धर्म, अलग किस्म की स्पिरिचुअलिटी परस्यू करने वाले आज़ादी के और बंटवारे के पहले भी देखने को मिलते हैं और बाद में एक दशक के अंतराल के बाद फिर से पनपना शुरू हो जाता है।
जी जी। एब्सोल्युटली।
तो धर्म एक तरह से बांटता भी है लोगों को और क्या जोड़ता भी है।
जी, अगर आप सूफी दरगाहों के कॉन्टेक्स्ट में कहें तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग डायमेंशन हमको दिखता है कि वो जोड़ने का भी काम करता है।
जी।
पंजाब के अंदर ये काम असल में चिश्ती, कादरी और सोहरावर्दी जो दरगाहें हैं उन पे आपको ज़्यादा देखने को मिले।
जी। हम्म।
नक्शबंदी दरगाहों पे शायद इतना ना दिखे, जैसे सरहिंदी की नक्शबंदी सरहा दरगाह जो है सरहिंद में, वहाँ ऐसा नहीं दिखता है।
जी जी।
बट बाकी दरगाहों पर ये तो लंबे समय से ये ट्रेडिशन रहा है मिली जुली परंपराओं का।
जी।
जैसे मैं कुश्ती के बारे में एक आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, जो एक बार आ, हम्पी में एक कॉन्फ्रेंस के लिए गया था, तो वहाँ पर एक सूफ़ी प्रचारक थे, उन्होंने एक वैसे एनेक्डोटल दिया कि डेक्कन के अंदर आज जो हिंदुओं की संख्या दरगाहों पे जाने की कम क्यों नहीं लगी है। तो मैंने एक बारी डिस्कशन के अंदर कहा कि एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो पंजाब में रिवाइव हो रही है वो कुश्ती है।
हम्म।
कुश्ती कहने के लिए एक खेल है और ये खेल सबके लिए खुला है, पर अगर आप कुश्ती के व्यवहार को देखने की कोशिश करेंगे तो ये शरीर का स्पर्श भी है और स्पर्श के साथ कई तरह की आइडेंटिटीज, इनहिबिशंस, बहुत सारी चीज़ें टूटती हैं।
हाँ। जी जी। जी। जी।
वो प्यूरिटी, पोल्यूशन, तो एक बड़ा पावरफुल मीडियम के रूप में आपको दिखने के लिए खेल है।
हाँ। खेल भी है, कंपटीशन भी है, लेकिन उसके साथ साथ एक इंटरमिंगलिंग बॉन्ड भी है।
जी जी जी। और सूफी दरगाहों पे आपको एक कुश्ती दंगल बड़ी लंबी समय से देखने को मिलते रहे थे, जो कि पार्टीशन के बाद बंद हो गए, फिर से रिवाइव हो रहे हैं।
देखने को मिलती है। जी।
तो ये डायमेंशन अपने आप में बड़ी मज़ेदार है। तो दरगाह इसलिए अपने आप में एक एक एक्लेक्टिक स्पेस है, एक रिलीजियस स्पेस भी है और एक सोशल स्पेस भी है।
जी।
और उस स्पेस के अंदर आप कुश्ती, कव्वाली, मन्नत, विश फुलफिलिंग के लिए लोग आज भी वहाँ पर मन्नत मांगने जाते हैं, किसी भी तरह की मन्नत मांगने जाते हैं।
जी। जी।
और मज़ेदार बात यह है कि अनलाइक जिसे दिल्ली की दरगाहों में आपको दिखता है कभी कभी कि वीमेन के लिए एक अलग स्पेस, मेन के लिए अलग स्पेस, पंजाब की दरगाहों में ऐसा नहीं होता है।
हाँ, नहीं है। हाँ, हाँ।
जेंडर्ड स्पेसेस नहीं होती हैं, आपको सभी लोग जा सकते हैं, उसके सब जा सकते हैं, सभी जात के जा सकते हैं, सभी धर्म के जा सकते हैं।
सब सब जा सकते हैं हर जगह। हाँ। ये कुछ कुछ दरगाहों में है कि महिलाएँ अंदर नहीं जा सकती हैं, बाहर ही उनसे ही उनको आ, मतलब आ, पूजना होगा या जो भी जो भी चाहें वो।
जी
ये अलग अलग लोकल इन्फ्लुएंसेस के चलते देखने को मिलती है। एक चीज़ जो देखने को मिलती है कि विभाजन हो गया हिंदुस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश, उसको भी मतलब कॉन्टेक्स्ट में रखना पड़ेगा क्योंकि बंगाल में yearning for the other part of Bengal हमेशा हमको देखने को मिलती है।
जी।
हर बंगाली के अंदर आपको कहीं ना कहीं एक अभी भी एक सेंस ऑफ लॉस मिलता है, वो चाहे बॉर्डर के उस तरफ बांग्लादेश के लोगों में या फिर पश्चिम बंगाल के लोगों में आपको देखने को मिलता है।
पाकिस्तान के नेता, मतलब अब तो खैर पिछले कई सालों से कोई नेता हिंदुस्तान में नहीं आता है, कोई उस तरह के बायलैटरल विजिट्स नहीं होते हैं, लेकिन आते थे तो सबसे पहले अजमेर शरीफ जाते थे, निज़ामुद्दीन जाते थे, वहाँ के दरगाहों में।
हम्म। जी जी।
और उसी तरह से हिंदुस्तान के जो खास तौर से सिख, ननकाना साहब, करतारपुर, करतारपुर कॉरिडोर तो खुल गया है तो उसमें अभी भी लोग जाते हैं रेगुलरली।
जी।
तो धर्म ने मतलब अभी भी लोगों को सिविलाइजेशनल लेवल पे क्या बांध के रखा है?
अच्छा ये एक चीज़ मैं थोड़ी सी क्लैरिफाई कर दूं, पाकिस्तान चाहे एक इस्लामिक स्टेट है, पर उनके जो ऑफिशियल इस्लाम है उसमें सूफ़ी ट्रेडिशंस को बहुत स्ट्रॉन्ग लेजिटिमेसी है।
जी। जी।
ये कॉन्ट्रडिक्शन भी दिखता है क्योंकि एक तरफ आपको तालिबान का इमरजेंस भी दिखता है over a period of time, और पाकिस्तान के अंदर मेजर ऐसी कोई दरगाह बची नहीं है जिसके ऊपर बम धमाके ना हुए हों, despite being an Islamic state.
जी। जी। जी।
तो ये कॉन्ट्रडिक्शन के रूप में भी दिखता है। तो पर इन इररिस्पेक्टिव ऑफ these contradictions, आज भी पाकिस्तान के अंदर सूफी खानकाहों पे लोग जाते हैं, दरगाहों पे जाते हैं।
जी।
और जब इंडियन साइड का जो पंजाब है उसका एक्सेस इनसे जुड़ा टूट गया। जैसे अब अब क्या हो ना कि रिलीजियस नेशनलिज्म का असर ये पड़ा है कि जब आपको पाकिस्तान जाना है तो आपको पिलग्रिमेज पर्पस के लिए तो आप कहेंगे कि सिख जाएंगे क्योंकि वो गुरुद्वारे जा रहे हैं, हिंदू जाएंगे तो क्योंकि वहाँ पर कई सारी हिंदू श्राइन है, कटसराज और हिंग हिंगलाज है ना, तो किस तरह की जो हिंदू श्राइन्स हैं, तो आप डिफाइन कर देते हैं कि अच्छा हिंदू पिलग्रिमेज वहाँ जा रहा है, सिख पिलग्रिमेज इधर जा रहा है।
हम्म। जी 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 बिल्कुल।
मज़ेदार बात क्या है कि यहाँ के पंजाब के अंदर बहुत बड़ी फॉलोइंग sufi shrines की है।
जी।
तो अगर आपको मान लीजिए ये कहकर पाकिस्तान में जाना है कि आपको सूफ़ी खानकाहों को विजिट करने जाना है, तो शायद आपको वीज़ा नहीं मिलेगा, है ना।
जी। शायद आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। जी।
तो स्टेट उसको रोकने की कोशिश करती है, पर लोगों की मेमोरी के अंदर इसके ट्रेडिशन इस तरह से मैनिफेस्ट नहीं करते हैं। पंजाब में जितने मेजर सूफीज आज भी सेलिब्रेट किए जाते हैं उनकी दरगाहें पाकिस्तान में ही हैं।
जी।
चाहे आप सखी सरवर की बात कर लें, आप उनकी बाबा फरीद की बात कर लें, तो लाहौर के सूफियों की बात कर लें, तो पंजाब, यहाँ के पंजाबी क्या करेंगे, वो उनकी मेमोरियल श्राइन्स बनाते हैं।
जी, सही बात। तो ये रेप्लिकेटेड श्राइन्स हमको आज के पंजाब में यहाँ देखने को मिल रही हैं।
बिल्कुल। तो ये यादगारी श्राइन, जिसको यादगारी स्मारक के रूप में मैं अगर मैं उनको देखूं, पंजाब में नई जितनी बनी है वो सारी की सारी यादगारी हैं।
जी।
और उसके भी कई कई इंटरेस्टिंग ट्रेडिशंस हैं कि मिट्टी भर, मुट्ठी भर आप मिट्टी अगर वहाँ से ले आए हैं किसी तरह से, तो आप यहाँ पर आकर दफना दें उसको और उस पर आप कब्र बना दें, उसके ऊपर एक बड़ी दरगाह बन जाती है।
जी जी। जी।
तो
तो ऐसे बहुत देखने को आज के पंजाब में हमको देखने को मिलती है,
बिल्कुल मिलती है। तो देखिए रिलीजियस नेशनलिज्म अपने तरीके से काम करती हैं, मैनिफेस्ट करती हैं,
मैनिफेस्ट करती है, और ये पॉपुलर कल्चर में एक अलग तरीके से अपने आप की प्रेजेंस को मार्क कर रही है।
बिल्कुल। और वो किस तरह से वो अपने इररिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजियस नेशनलिज्म अपना एक नया ज़रिया निकाल लेती है उसी को ही अपने ऑल्टरनेटिव वे में एक्सप्रेस करने के लिए। इसमें म्यूज़िक ने बहुत रोल प्ले किया है, इसमें विजुअल्स ने बहुत रोल प्ले किया है मॉडर्न मीडिया के अंदर, जिसकी वजह से जो बैरियर्स हैं दोनों नेशन के बीच में वो टूट जाते हैं।
जी। हम्म।
तो ये तो हम सब जानते हैं,
तो कभी कभी टूट जाते हैं और कभी कभी हमेशा वो पॉलिटिकल कारणों की वजह से फिर से बैरियर्स खड़े हो जाते हैं।
खड़े हो जाते हैं।
तो ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। योगेश जी, एक थोड़ी सी समस्या है कि अमूमन किसी भी डिस्कशन में मेरे को एक पॉइंट ऑफ बिगिनिंग मिलता है और एक पॉइंट ऑफ कंक्लूजन मिलता है। मेरे को आपसे बात करके ये समझ में आ रहा है कि हमको इस जो डिस्कशन हम दोनों के बीच में है और जैसा कि हमारे श्रोता सुन रहे होंगे, कोई पॉइंट ऑफ कंक्लूजन नहीं मिलेगा। ये एक ऑनगोइंग डिस्कशन है।
राइट।
तो मेरे ख्याल से हम लोगों को आज के डिस्कशन पे यहीं पे एक इनकंक्लूसिव तरीके से विराम देना पड़ेगा और हम चाहेंगे कि इसके बारे में हमारे जो सुनने वाले हैं, जो श्रोता हैं, वो अपने मन में अपने मित्रों के साथ, अपने परिवार के साथ इन चीज़ों को और आगे डिस्कस करें। तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद। तो ये थी आज की बातचीत कि इतने लड़ाई, इतने झगड़े के बावजूद तब भी एक साझी विरासत है, उसी को तलाशना है हमें। नमस्कार।